नमस्कार दोस्तों मैं प्रिती शर्मा दफ्यक टाई में आपका स्वागत है आज हमारे साथ यूद खड़ा है लोग खड़े हैं आपने देखा होगा मीडिया में बहुत चर्चा में रहने वाला विश्य है बाबा राम रहीम जी वे डेरा सचा सोदा आज हम लोगों से उसी पे चर्चा कर रहे हैं बाबा राम रहीम जी के बारे में डेरा सच्चा सोदा के बारे में सुनिल इहनि हिसा आज हिसाब कौनिफ किसिसिन क्या है त्थ किमाइब टयसा विशुष पहले ऐँवार ऐ है याप है वे युज deepest मेरे बहुत जाह साथ संगत पूरा उसाव है पूरे साथ संगत अंदर नैनी ताल मद्या परदेश भार बार से लोग आया हुआ है कोई एक आदे तो इन में स्याना होगा इनको बता होगा बाबा जब जेल में गया तो हमारा जाने का मकसद ही नहीं है कोई लेकिन आप देखो तो बहुत सी इसलिए से जाने के लिए हया है चाहे बाबा रामरीम जी आज समाज में नहीं है सिरसा में नहीं है लेकिन लोग आज भी उसी आसता से यहां पर आ प край में आ ररे हैं प्обыले इसी हैं आपक क्या वह जस стал कर रहा हैं लिए ढली mesdisco कर दकित्य सा कारी हो और और रह me ख्वय करते हैं, कितनों को घुर्ड़े दान करकें, अच्छी चीज मतलब पोईन दिखाता, अगर एक जल्स चीज मिल जाया है, तो उसका नमक मिसाल है, जब तक मज़ाय नहीं तक बाद नहीं का कहना है कि लोग अच्छी चीज देखना पसंद नहीं करते इसलिए मीडिया ने भी सब कुछ गलत दिखाया है जूड दिखाया है मानता बलाई के कारियों को क्यों नहीं दिखाता मीडिया ये इन लोगों का सवाल है मीडिया से और लोगों से क्यों नहीं लोग अच्छाई को बहचांते और अच्छी बातों को जानते और सर आज आपको कितना विश्वास है बाबार मुझे इतना विश्वास है जी, मैं सचाए तो मेरे गुरूजी के लिए इर दुणिया चोड़ दोगों लेकिन गुरू जी को निखोड़ पाऊंग इन शूर्ट-था देखें दुनिया को चोड़ देंगे लेकिन वाबा रामरीम जीू को निखोड़ेंगे यह इन लोगों की आस्ता है जाहे मीडिया ने कुछ भी दिखाया हो, कुछ भी किया हो, आप लोग सोचिए और जवाब कमेंट बॉक्स में जुरूर डालिए, जुड़े रहे देखेक्ट आई किसा